नमस्कार ATOZDISHEsushakorjani में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ अदरककीगोली। बहुत ही मज़ेदार लगती है खाने में ये, और ये बड़ों से लेकर बच्चों तक को पसंद आएगी। ये गोली बनाना काफ़ी आसान है, चार से पाँच इंग्रेडिएंट में बन जाती है और ख़ास बात यह है कि एक बार बनाकर रख दें और लंबे समय तक आप इसे खा भी सकते हैं। ये स्वादिष्ट तो है ही, खाना पचाने का भी काम करती है। उसके बाद इससे कफ हो या फिर खांसी हो तो वो भी दूर होती है। तो आप भी इसे बनाएं ज़रूर, आप भी खाएं और बच्चों को भी खिलाएं, काफ़ी फ़ायदेमंद है शरीर के लिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर लिए अदरक, ये मैंने 150 ग्राम लिए, जिसे मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया, ऊपर से इसकी मिट्टी थी वो भी साफ़ कर ली है। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया 300 ग्राम गुड़, जिसे मैंने एकदम बारीक काट लिया है। फिर ये एक चौथाई चम्मच नमक, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और दो चम्मच पीसी हुई चीनी ली है। तो यहाँ पर हमारे इंग्रेडिएंट इतने ही हमें चाहिए गोली बनाने के लिए। अब यहाँ पर मैंने ये अदरक ले लिए, इसे हम इस तरह से छीलेंगे। तो ये जो चाकू का पीछे वाला हिस्सा है उससे ये अदरक को आप इस तरह से छीलेंगे तो काफ़ी आसानी से हो जाती है। देखिए पूरी जो छिलके हैं वो अच्छे से निकलेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये जो चाकू का पीछे वाला हिस्सा है उससे ही मैं छील रही हूँ। आप देख सकते हो कितनी आसानी से छिल रही है। सारी को छील लेंगे और टुकड़े कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये टुकड़े कर लिए हैं। देखिए इस तरह से रफली टुकड़े मैंने किए हैं। अब यहाँ पर मैंने मिक्सर ले लिया है, ये टुकड़े हम डाल देंगे। इसी के साथ ये गुड़ भी डाल देंगे। आप गुड़ को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं और एकदम बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये ब्राउन गुड़ इस्तेमाल किया, आप चाहे तो वाइट वाला गुड़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ढककर हम अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे ढककर पीस लिया और देखिए कुछ इस तरह से ये तैयार हो चुका है। अब हम गैस को जलाएंगे और आंच हमें तेज़ ही रखनी है। इसके ऊपर एक पैन रखेंगे और पैन में हमें कुछ नहीं डालना, डायरेक्ट ये जो हमने पीस के रखा है ये डाल देंगे। डालने के बाद अच्छे से इस तरह से हमें मिलाते जाना है इसे। देखिए इस तरह से मिलाते जाना है और तेज़ आंच पर इसे हमें दो मिनट तक पहले पकाना है। तो रुकना नहीं है आपको, लगातार चलाते जाए और इसे तेज़ आंच पर दो मिनट तक आपको पकाना है। दो मिनट के बाद हम आंच को धीमी करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है पकना शुरू हो चुका है, दो मिनट हो चुके हैं। तो देखिए कुछ इस तरह से इसका कलर जो है वो बदलता जा रहा है। तो अब हम गैस की आंच को धीमी कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने धीमी कर लिया है। अब इसी तरह से लगातार इसे हम चलाते जाएंगे और पाँच मिनट तक पकाएंगे। ये जो अदरककीगोली है बनाना काफ़ी आसान है। जैसे जैसे आप इसे पकाते जाएंगे ये गाढ़ी होता जाएगा। देखिए इस तरह से अदरक के अंदर जो पानी है वो सूखता जाएगा, तो इस तरह से ये गाढ़ा होता जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच मिनट के बाद कुछ इस तरह से ये गाढ़ा हो चुका है। एक बार इस तरह से मिला लेंगे और अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ नमक और इसी के साथ हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और इसे फिर से हम अच्छे से मिला लेंगे इस तरह से।
तो यहाँ पर मैंने इसे इस तरह से मिला लिया है। अब इसे हम दो मिनट और पकाएंगे, इसे हमें और थोड़ा गाढ़ा करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ दो मिनट हो चुके हैं और ये इस तरह से तैयार हो चुका है। तो अब हम गैस को बंद कर लेंगे। बंद करने के बाद इसे हमें अच्छे से ठंडा कर लेना है। बाद में हम इसकी गोली बनाएंगे। अब ये ठंडा होगा तो और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ठंडा हो चुका है। तो अब इस तरह से ये थोड़ा सा लेना है और ये दोनों हाथों को बीच में रखते हुए इसको इस तरह से गोल गोल करना है। देखिए कितनी बढ़िया सी बन गई है। जैसे जैसे ये ठंडा होगा तो ये और भी गाढ़ा होगा। तो उस स्टेज पर आप गैस को बंद कर लें। देखिए बढ़िया सी ये गोली बनकर तैयार है। इसी तरह से मैंने ये सारी तैयार कर ली है। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है और साइज़ आपके ऊपर है, आप इससे बड़ी भी बना सकते हैं और इससे छोटी भी। अब मैंने एक बाउल ले लिया है। अब इसके अंदर ये जो बनाई हुई हमारी गोली है अदरक की, ये डाल देंगे। डालने के बाद ऊपर से ये पीसी हुई चीनी डालेंगे और अच्छे से इसे हम मिलाएंगे। इससे क्या होगा, ऊपर से ये चीनी का कोट आ जाएगा तो ये और भी स्वादिष्ट लगेगी, बच्चों से लेकर बड़ों तक को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। तो अच्छे से मैंने मिला लिया है। लीजिए हमारी तैयार है एकदम मज़ेदार वाली ये अदरककीगोली। इसे आप स्टोर भी कर सकते हैं, एक कांच के जार में रख दे। वो जो जार है वो अच्छा सा सूखा होना चाहिए, ड्राई गीला नहीं होना चाहिए। और आप इसे लंबे समय तक खा सकते हैं। सुबह को खाएं या फिर शाम को एक आप भी खाएं, बच्चों को भी खिलाएं। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.